नमस्कार, आपके साथ मैं हूँ रेशम खान और स्वागत है आप सभी का siyasi halchal में। अमेठी लोकसभा सीट पर इस बार फिर से congress और बीजेपी के बीच कांटे की टक्कर होने की संभावना है और ये सीट बीजेपी का पुराना गढ़ रही है और इसी सीट पर हमेशा से गांधी परिवार का दबदबा भी रहा है। वहीं अमेठी में गांधी परिवार से जुड़े कई रोचक किस्से हैं। दरअसल यहाँ साल 1977 के बाद बीते सैंतालीस सालों में सात बार ऐसे नेता चुनावी मैदान में उतरे जिनका ताल्लुक नेहरू, गांधी और राष्ट्रपिता महात्मा गांधी परिवार से रहा है। और पहली बार इस सीट पर साल 1977 में congress की टिकट पर संजय गांधी ने चुनाव लड़ा था। यानी अमेठी में गांधी परिवार की कुछ चुनाव राजनीति की शुरुआत साल 1977 में हुई थी। हालांकि उन्हें इस चुनाव में भारतीय लोकदल के रविंद्र प्रताप सिंह ने हरा दिया था और इस चुनाव में उन्होंने करीब छिहत्तर हजार वोटों से चुनाव जीता था। वहीं इसके बाद साल 1980 के चुनाव में फिर से संजय गांधी ने अमेठी से चुनाव लड़ा था और तब उन्होंने अपने प्रतिद्वंदी और जनता पार्टी के उम्मीदवार रविंद्र प्रताप सिंह को हराकर ये चुनाव जीत लिया था। वहीं संजय गांधी ने इस चुनाव में करीब एक लाख अट्ठाईस हजार वोटों के अंतर से चुनाव जीता था। लेकिन संजय गांधी के निधन के बाद साल 1981 के उपचुनाव में बड़े भाई राजीव गांधी चुनाव लड़े थे और तब राजीव गांधी ने अपने पहले चुनाव में ही बाजी मार ली थी और जीत दर्ज कर ली थी। वहीं राजीव गांधी अमेठी से लगातार चार चुनाव लड़े और चारों ही चुनाव में उन्होंने जीत अपने नाम दर्ज की। हालांकि साल उन्नीस सौ चौरासी में लोकसभा चुनाव में गांधी परिवार के लिए एक नई चुनौती खड़ी हो गई थी। तब राजीव गांधी के खिलाफ उनकी भाभी और भाई संजय गांधी की पत्नी मेनका गांधी चुनावी मैदान में थी। हालांकि इस चुनाव में मेनका गांधी को हार झेलनी पड़ी और संजय गांधी ने करीब तीन लाख वोटों के अंतर से चुनाव जीता था। इसी के साथ आपको बता दें कि साल उन्नीस सौ उनासी के लोकसभा चुनाव में गांधी परिवार का एक और नया चेहरा अमेठी में दिखाई दिया और इस चुनाव में महात्मा गांधी के पौत्र राजमोहन गांधी चुनाव लड़ रहे थे और वे जनता पार्टी के टिकट पर चुनावी मैदान में थे। लेकिन राजमोहन गांधी चुनाव हार गए और राजीव गांधी ने फिर करीब दो लाख के अंतर से चुनाव जीता था। वहीं राजीव गांधी ने इस सीट पर लगातार चौथा चुनाव उन्नीस सौ इक्यानवे में जीता था। तब उन्होंने अपने पुराने प्रतिद्वंदी रविंद्र प्रताप सिंह को हराया था और इस चुनाव में राजीव गांधी ने करीब एक दशमलव एक लाख वोटों के अंतर से जीत दर्ज की थी।
और इसके बाद 1999 में अमेठी से राजीव गांधी की पत्नी sonia gandhi चुनाव लड़ी और उन्होंने करीब तीन लाख वोटों के अंतर से जीत दर्ज की थी। वहीं sonia gandhi ने साल 2004 के लोकसभा चुनाव में अमेठी की विरासत की ज़िम्मेदारी अपने बेटे Rahul Gandhi को सौंप दी और इसके बाद Rahul Gandhi ने अमेठी से लगातार तीन चुनाव साल 2004, साल 2009 और साल 2014 में जीत दर्ज की थी। हालाँकि उन्हें 2019 के लोकसभा चुनाव में बीजेपी की उम्मीदवार स्मृति ईरानी ने हरा दिया था। वहीं अमेठी लोकसभा सीट पर इस बार फिर से congress और बीजेपी के बीच कांटे की लड़ाई होने की संभावना है और ये सीट congress का पुराना गढ़ रही है और इस सीट पर हमेशा से ही गांधी परिवार का दबदबा रहा है। लेकिन सवाल ये उठता है कि क्या 2019 के चुनाव में स्मृति ईरानी से हार के बाद इस बार गांधी परिवार अपना बरसों पुराना दबदबा इस सीट पर कायम रख पाता है या नहीं, ये देखना दिलचस्प होगा। तो अभी के लिए इतना ही, कल फिर जुड़ेंगे सियासत से जुड़ी हलचल siyasi halchal में। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे N27 news.
आचार्य संतोष संतोषी के आगामी कार्यक्रम गोरखपुर 21-22 अप्रैल, पटना 23-24 अप्रैल, कोलकाता 25-26 अप्रैल, रांची 27-28 अप्रैल, रायपुर 30 अप्रैल 1 मई, नागपुर 2-3 मई, लखनऊ 4-5 मई। 6 मई से आप आचार्य श्री से गाजियाबाद में मुलाकात कर सकते हैं। इंदौर 20-21 मई, पुणे 22-23 मई, मुंबई 25-26 मई, राजकोट 27-28 मई, अहमदाबाद 29-30 मई, उदयपुर 1-2 जून। इन तारीखों के अलावा बाकी तारीखों में आप गाजियाबाद मिलने का समय ले सकते हैं। मिलने के लिए कार्यालय के नंबर्स हैं nine nine one zero two nine one eight five zero, nine five six zero four four seven zero zero zero. आप इन नंबर पर अपना नाम और शहर का नाम लिखकर व्हाट्सएप कर दें। धन्यवाद।
आप देख रहे हैं N27 news, पकड़ हर खबर पर।